नवस्कर दोस्तो जेहिंद वंदे मात्रम मैं आपके साथ जैसवाल सर आप सभी का स्वागात अभिन्दन है टीटी फेमिली सिचकों के परिवार जैसवाल कोचिंग सेंटर पर पावड़ वाई सिच्छा ही प्रकास है दोस्तो बात करेंगे बालविकास की क्लास नंबर टू इस क्लास में हम टॉप 25 प्रिशन करने के साथ साथ 5 प्रिशन ओर करेंगे टोटल 30 कोचिंगे क्योंकि समय बहुत कम है पेड़ागाजी का चेप्टर बहुत बड़ा है इसलिए यहां पे हम 30 कोचिंग करने जा रहे हैं लाइप क्लास के साथ है और इस लाइप क्लास के आपका जो पहला पार्ट है प्लेलिश्ट बना दिया गया है लाइप क्लास क् Tillam के बाद आपको यहां पे पहले पार्ट का लिंक मिल जाएगा इन्डी सकीन पर आपको पहले पार्ट का वीडियो मिल जाएगा तो चलिए सभी लोग त्यार हुजिए लाइप क्लास के साथ 30 प्रस्ण में आपका feedback क्या है आपका comment क्या है आपको comment box में अवज़ share करना है बालविकास class का दूसरा दूसरे class का पहला प्रश्न है जीन में से कौन सा बालकों के अधिपलम एवं बकास में सबसदिक योगदान देता है परिवार समयक समू और टेली भीजन परिवार समयक समू अध्यापक परिवार खेल एबं कंप्यूटर परिवार खेल एबं परेटन तो बालकों के अधियम में एबं विकास में सब सदिक जो योगदान देता है वे परिवार समयक समू और अध्यापक सिकंड बाल आपसन सई ह प्रश्ण के आप पूँचा जा रहा है, आप लोगों की स्किन पर प्रस्ण है, अप लोगों की स्किन पर प्रश्ण है, सभी लोग कमेट कीजेगा, फिट्बेक कीजेगा, किनिन में से कौन सा कथन सही नहीं दिया गया, देखा जाये अभी जो 2019 में पेपर हुआ था, वज़े से होता है वह अनभव प्रदान करने में महत तो नहीं देता या प्ररम्बिक अनभव महत्पूर्ण होते हैं और अध्यापक का हस्ता चेप भी महत्पूर्ण होता है प्ररम्बिक जीवन की नकरात्मक घटनाओं के प्रभाव से कोई अध्यापक बचाओ नहीं कर सकत यह कथन आपका सही नहीं दिया गया है बाकि जो सारे कथन है ABD यह हमारे कथन सही दिया गये है इसके साथ हम बात करेंगे अंगले प्रशन की बालक की प्रथम पाट साला कौन सा होता है काफी बार पूंचा गया प्रशन है तो सभी लोग जानते हैं बालक की प्रथम पाट साला माई फैमिली परिवार होता है। इसके साथ ही आपका अंगला प्रशन हैं जो इसकीन पर आ लेडी आ चुका है। प्रशन पूंचा जा रहा है बालक का प्रारंभी विकास मुक्ते किस पर निर्फर रहता है। माता-पीता पर, वाता उवरण पर, विद्दाले के वाता उवरण पर या समाज पर निर्फर रहता है। सभी कमिन कीजेगा। जियां फोर्थ क्वेशन आपके स्कीन पर अलेडी आ चुका है। इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा सभी कमिन कीजेगा। तो बालक का प्रारंबिक विकास जो है, मुकते किस पर निर्फर करता है, माता-पीता पर निर्फर करता है, परेंट्स अविवावक पर निर्फर करता है। इसके साथ ही अंगला प्रशनौ। प्रसंदिया गया है कि निर्धन परिवारों के बच्चे जो छोटे आकार के परिवार से सम्मध्ध है उनको विकास के बहतर वातवरन पाने के मौके होते हैं क्योंकि उन्हें बड़े परिवारों के निर्धन बच्चों की अपेच्छा जो है, साप सफाई से जुड़ी कम समस्याओं का सामना करना पड़ता है, उनके अईवावक ज्यादा प्रसंचित रहते हैं, उन्हें सांति में परिसिती मिलती है ये उन्हें बेतर परिसितियां प प्राप्त होती हैं, क्या होता है बेतर परिसितियां प्राप्त होती हैं, आपसे नंबर D के बात करेंगे, इसके साथ ही आपका अंगला प्रशन, ब्रद्धी को प्रभावित करने वाले कारक कौन होता है, परियावरन, स्वास्त, आहार या ये सभी, देके ब्रद्धी को प में से किसके अत्रिक्त जो है सभी वातावर्णी कारक विकास की और या विकास को अकार देते हैं लेकिन पॉश्टिक गुणवत्ता ये भी विकास को अकार देता है संस्कति है ये भी अकार देती है सिच्छा की गुणवत्ता ये तीनों आपके वातावर्णी कारक के विकास क और अकार देते हैं इसके बाद आपका अंगला प्रस्न क्या पूंचा जा रहा है जो आप लोगों के अलेडी स्किन पर है आठवा प्रस्न है आईए देख लेते हैं फीडवेक जान लेते हैं आप लोगों उसे फीडवेक क्या मिलता है देखे आठवा प्रस्न हमारा पूंच एक समान जुड़वा बच्चे जिनका लालन पालन भिन घरों में हुआ उनकी बुधिलब 0.75 के समान उच्च है या कह सकते हैं कि सरीरी रूप से स्वस्त बच्चे अक्सर नैतिक रूप से अच्छे पाय जाते हैं या कह सकते हैं कि कुछ सिछार्थी सुचनायों का जल्दी प्रक्मन करते हैं जबकि उसी कच्चा के अन्व विद्यार्थी येसा नहीं कर पाते हैं देखे दोस्तों ऐसा कतन जो बच्चे की विकास में परिवेश की भूमका का समर्थन करता है पिछली कुछ दस्दाब्दियों में बुधिलबदांग परिच्चा में सिछार्थी व विद्यार्थी बालग बालीका के औसर प्रदोसर में लगा तार बद्धि हुए तो बच्चे की विकास में परिवेश की भूमका में समर्थन जो कर रहा हमारा पहला आपसं यहापे समर्थन चाया presenting इसलिए पहले आपसं से हो जाएगा अलगवग इसी प्रकार के एकजाम म जो सही क्रम होता है। वह होता है पहला होता है सैसावस्था, दूसरा बाल्लावस्था, तीसरा किसोरावस्था और चौथा होता है प्रौड़ावस्था। सब्सक्राइब आपसन यहाँ पे आप लोगों का सही हो जाएगा. इसके बाद हम बात करते हैं अंगले प्रिश्न के जन्मॉत्तर यानि जन्म के बाद के विकास की दूसरी अवस्ता क्या कहलाती है गर्भा वस्ता, सैसा वस्ता, कि सोरा वस्ता या बाल्ला वस्ता कहलाती है सभी कमिनई करके बताईए जिया, टेंथ नंबर कोश्चन्स आपके स्कीन पर है कि जन्मोत्तर ये जन्म के बाद की विकास की दूसरी जो प्रमुख अवस्था कहलाती है वह कहलाती है बाल लेवस्था पहली जो कहलाती है सैसावस्था, दूसरी कहलाती है बाल लेवस्था इसके बाद अंगला प्रशन सैसा वस्था मानो विकास की प्रमुख अवस्था है प्रथम, द्वती, तरती या चतुर्थ है तो सैसा वस्था जो है मानो विकास की कौन से अवस्था कहलाती है वह प्रथम अवस्था कहलाती है इसके बाद आपका अंगला पश्ण है सैसा वस्था होती है तो सैसा वस्था कियाओ सभी लोग जानते हैं पांच वस्था होती है सून से लेके पांच वस्था कियाओ हमारी सैसा वस्था कियाओ कहलाती है इसके बाद आपका अंगला पश्ण बाल्य वस्था होती है तो सभी लोग जानते हैं जब 0 से लेके 5 वस्था कापकी 6 वस्था होती है तो 5 से लेके 12 वस्था की वस्था जो होती है वह हमारी कहलाती है बाल्य वस्था तो 12 वस्था की वस्था यहाँ पे हो जाएगा बाल्य वस्था की बात करते हैं इसके बाद अंगला प्रस ने 600 काल की अवधी कौनसी होती है तो सभी लोग जानते हैं 600 काल की अवधी जर्म से 2 वर्स, जर्म से 3 वर्स, 2 से 3 वर्स, जर्म से 1 वर्स, सभी कमेंट कीजिए तो सैसर उकाल की जवदी कहलाती है वे जर्म से लेके दो वस्तक की अवदी कहलाती है पहला आपसन यहाँ पे सही हो जाएगा इसके बाद अंगला परस ने मद्द बच्पन की अवदी कौन से कहलाती है देखे, इसमें जो आपके दो होते हैं, एक होता है पूर बाल लवस्ता, एक होता है उत्तर बाल लवस्ता, तो 6 से लेके 9 तक पूर बाल लवस्ता, 9 से लेके 12 तक उत्तर बाल लवस्ता होती है, यह भी चीज़ें आपको नोट कर लेना है, काफी बारे पूंचे भी जाता है, अंगला के निम्निकित में से कौन सा आयू समूई परवर्ती बाल्यवस्था सेड़ी के अंतरगत आता है गेरा से 18, 18 से 24, जर्म से 6 या 6 से लेके गेरावस्था देखे जो आयू समूई परवर्ती बाल्यवस्था सेड़ी में आता है तो हमने आपको बताया था, ठीक है, पूरवर्ती पूँचा जाता है, तो वह आपका आ जाता है 6 से 9 वस्तक, और अगर परवर्ती पूचा जाता है, तो 9 से लेके 12 वस्तक आ जाता है, लेकिन यहाँ पर आपका देखे, कोई भी ऐसा नहीं दिया गया है, तो ऐसा समूख बात करते हैं, तो 60 वस्त के जीवन के अंतक जो ब्रदावस्तक होता है, 60 से लेके जीवन पर अंतक ब्रदावस्तक का समय होता है, अगला निन में से कौन सा आउ, समूख परवर्ती बालेवस्तक के सेनी के इंतरगत आता है, देखे, आप सभी लोग जानते, समूख परवर् आप देखें परवर्ती जिक्र दिया गया है अब यहाँ पर आपका सही prediction दिया गया है 9kit से 12 यह चीज हम जो पिछले question पर नहीं था लेकिन इस question पर आपका रइट दिया गया है अगर पूरवर्ती होता तो फिर 6 से लेके 9 वर्स तक आपसन सही होता इसके बाद हम बात करते हैं अंगले पुष्ण के बाले वस्था या बाले काल होता है जम से लेके 3 वर्स तीसरे वर्स से 6 वर्स, छटे वर्स से 12 वर्स, दूसरे वर्स से 10 वर्स तो हम आ लेडी आपको बता चुके हैं कि बालकाल जो होता है छेटे वर्स लेके बारा बस तक की आउटक होता है इसके बाद अंगला प्रिशने कि निम्लिकित मेंसे किस आयूसीमा को प्रारंभिक बच्पन माना जाता है तो जिस आयूसीमा को प्रारंभिक बच्पन माना जाता है वह हमारा कहलाता है दो सुले के छे बस तक इसके बाद हम अंगला प्रिशने कि बात करेंगे गरवादान से बालक के जन्म तक की अवधि को क्या कहा जाता है तो गरवादान से बालक के जम तक की अबदी को क्या कहा जाता है सभी लोग जानते प्रशव पूरकाल या प्रशव पूर अवस्था कहा जाता है स्रीव आला यहां पर आलेडी आपका अप्सन सही हो जाएगा इसके बाद अंगलावस्त ने मानो विकास का जो प्रारंब होता है वे गर्भावस्ता से पूर बालावस्ता से उत्तर बालावस्ता या सैसावस्ता से होता है तो मानो विकास का जो प्रारंब होता है वह आपके गर्भावस्ता से होता है पहला अपसन यहां पे सही करने है वि बिकास जो शुरू होता है वह आपके प्रशो पूर अवस्ता से ही शुरू हो जाता है जो कि आपका जीवन परियन चलता रहता है लेकिन ब्रद्दी के एक निश्चित समय और सीमा होती है इसके बाद अंगला प्रश्ण है गर्वस्त सिस्व में समवेदन सीलता का बिकास प् प्रारंब होता है तो आपके सभी लोग जानते हैं वह आपका प्रारंब सीर से होता है पहला अप्सन सई हो जाएगा इसके बाद अंगला प्रश्ण है गर्व में बालग को बिक्सित करने में कितने दिन लगते हैं एक सुपचास दो सवासी तीन सुनब्बे छैसो चालिस तो बालग को बिक्सित होने में कितने दिन लगते हैं हम बात करेंगे 280 days अपसन नमबर B के बात कर रहे हैं इसके साथ ही आपका अंगला प्रश्ण है निम्रकित में से क्या जन्म से पूर होने वाले विकास को नकरात्मक रूप से प्रभावित नहीं करता कैफीन, ब्यायाम सराब या विक्रन, देखे पूचा गया है कि क्या जन्म से पूर होने वाले विकास को जी हाँ जब बच्चा जन्म नहीं होता है इससे पूर यानि प्रूणा वस्ता की बात कर रहे हैं होने वाले विकास को नकरात्मक रूप से क्या प्रभावित नहीं करता, देखे कैफीन भी करे गा, सराप करेगा, बिक्रण करेगा लेकिन बयाम नहीं करता है बयाम आपका नहीं करता है इसलिए variant question, second option exercise, बयाम आपका सभी हो जएगा किस अवस्था में सरीरीक व्रदि तीब होती है? अरंबिक बाल अवस्था, तो जिस अवस्था में आपके सरीरी व्रद्धी तीव होती है वह हमारी कहलाती है सैसावस्था सबसे ज़्यादा सरीरी व्रद्धी सैसावस्था में होती है पता नहीं चलता कब बच्चा बड़ा हो जाता है चलने लगता है ठीक है तो सबसे तीव जो व्रद्धी होती है वह आपके स सैसावस्था की मुख विसेष्था क्या नहीं होती यानि हमें ये भी जानना है कि सैसावस्था की मुख विसेष्था क्या क्या होती है सीखने की प्रकिया में तीविता, जिग्यासा की प्रवति, अनुकर्ण द्वारा सीखने की प्रवति या चिंतन प्रकिया की बात करेंगे तो सैसावस्ता की जो मुख विसेश्ता होती है वह सीखने की प्रकिया में तीविता होती है जिग्यासा की प्रवत्ती होती है, अंकर्ण द्वड़ा सीखने की प्रवत्ती होती है लेकिन चिंतन की प्रकिया या आपके सैसावस्ता की मुख विशेष्टा नहीं होती है इसके बाद हम बात करेंगे अंगले पृष्ट की सहस्ता वस्ता में बच्चों की क्रिया कलाब कैसे होते हैं मूल प्रत्यात्मक, संड़चित, शंगनात्मक या संवेगात्मक की बात कर रहे हैं तो सहस्ता वस्ता में बच्चे की क्रिया कलाब जो होते हैं वह आपके मूल प्रत्यात्मक होते हैं बालक जर्म से लेके 2 वस्तक की, 3 से लेके 6 वस्तक की, 7 वस्तक की या किसूरा वस्तक में होती है। तो आप सभी लोग जानते हैं स्वाकेंदी तवस्तक जो होती है वह बालक के 3 से लेके 6 वस्तक की वस्तक कहलाती है वह स्वाकेंदी तवस्तक कहलाती है। इसलिए यहाँ पर आपका भी आपसन सही हो जाएगा और इस क्लास का आपका 30 नमबर कोश्चन्स आपके स्कीन पर है किसी सु खाली स्थान की उम्रतक अजनवियों से जिजकना या सर्माना विक्सित करते हैं तीन महीने एक वर्स नौ महीने या छे महीने तो सिसु जो है किस उम्रतक अजनवियों से जिजकना या सर्माना विक्सित करते हैं या आपको कमेंड करके बताना फिर्वेक करके बताना है या आप सभी के लिए मोक क्वेश्चन करूप में प्रसंदिया जा रहा है तो आई होग सभी पैरमित आप दोगों कमेंड करना 30 में से बालविकास, CD चाइल्ड डेवल्लमेंट एंड पेड़ागोजी में से 30 में से आपने कितने स्कोर प्राप्त किया नीचे कमेंड बाक्स में और सेर कीजेगा मैं आपके साथ जेजबा सर मिलता हूँ आप यंगली क्लास पर सभी मित्रों को जय हिंद वंदे मातरम